छिंदवाड़ा के शिवनी प्राण मोती में गुरुवार दोपहर 12 बजे के करीब एक ढाई साल के बच्चे का अपहरण हो गया था। परिजनों द्वारा इस घटना की शिकायत कुंडीपुरा थाने में दर्ज कराई गई थी, जिसके बाद पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए बच्चे को ढूंढ निकाला। पुलिस अधीक्षक विवेक अग्रवाल के निर्देशों पर कुंडीपुरा और देहात थाना की पुलिस बल को इस ऑपरेशन की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। पुलिस की सक्रियता को देखते हुए पुलिस ने सीसीटीवी कैमरे के फुटेज के आधार पर अपहरणकर्ता को शुक्रवार सुबह लगभग साढ़े दस बजे रहोना से गिरफ़्तार कर लिया है। पुलिस ने 24 घंटे के अंदर ही अपहरणकर्ता को ढूंढ निकाला और उसके खिलाफ मामला पंजीबद्ध कर उससे पूछताछ में लिया है। इस घटना के संबंध में पुलिस अधीक्षक विवेक अग्रवाल ने अपहरणकर्ता के साथ और कौन लोग शामिल हैं, इसकी भी कड़ी पूछताछ की जा रही है। फ़िलहाल बच्चे को उनके माता-पिता को सकुशल सौंप दिया गया है।
लगातार प्रयास किया जा रहा था। विभिन्न टीमें शहर के अलग अलग स्थानों पर अज्ञात व्यक्ति और उस बालक की तलाश के लिए लगाई गई थी। लगातार प्रयास करते करते आधी रात के लगभग पुलिस को महत्वपूर्ण साक्ष्य प्राप्त हुए, जिसमें एक सीसीटीवी फुटेज उस अज्ञात आरोपी के संबंध में उस बालक को अपहरण करके ले जाते हुए पुलिस को प्राप्त हुआ, परंतु फिर भी उस अज्ञात व्यक्ति के बारे में कोई विशेष जानकारी प्राप्त नहीं हो सकी थी। पुलिस की अलग अलग टीमों ने शहर के अलग अलग हिस्सों में लगातार रात दिन उस सीसीटीवी फुटेज को आम व्यक्तियों को दिखा दिखा कर उसके पहचान करने का प्रयास किया और अंततः पुलिस को उस वक्त सफलता प्राप्त हुई जब इस अज्ञात व्यक्ति की पहचान एक माध्यम से हो पाई और उसके बारे में पुष्ट जानकारी प्राप्त हुई। उस व्यक्ति के रिश्तेदारों और अन्य लोगों का पता लगाते हुए पुलिस जब उनके ठिकानों पर पहुँची तो उस बालक को उस व्यक्ति के साथ दस्तयाब कर लिया गया है और बालक सकुशल रूप से उनके परिवारजनों को भी सुपुर्द कर दिया गया है।